दोस्तों, चीन अपने इतिहास में सबसे अधिक कच्चा तेल एवं सोना संग्रहित कर रहा है। इसके पीछे का कारण विश्व शांति है। चीन दुनिया की प्रगति के लिए प्रयासरत है। अगर आप ऐसा मानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बेवकूफ नहीं, बाइडन होना पड़ेगा। चीन ये जो क्रिटिकल रिजर्व तैयार कर रहा है वो सिर्फ और सिर्फ भविष्य में युद्ध की तैयारी के सिवाय और कुछ भी नहीं है। इसलिए महोदय, या तो दुनिया को चीन के आगे समर्पण करना पड़ेगा, अगर सरेंडर नहीं होगा तो युद्ध पक्के से होगा। इसलिए मान्यवर, हमारा आपसे लगातार निवेदन रहा है कि इस घटनाक्रम से हमारा मुनाफा बनना ही चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी भविष्यवाणी है जो कि दीवार पर लिखी हुई साफ-साफ दिखाई दे रही है, सिर्फ पढ़ने भर की देरी है। इस बैकग्राउंड में दोस्तों हम लोगों को शर्म आना चाहिए कि भारतीय नौसेना के पास जो जंगी जहाज हैं वो अभी भी, जी हाँ अभी भी स्टीम पावर्ड हैं। भाप पर आधारित इंजन पर हमारी नौसेना कार्यरत है। स्वाभाविक है ये भाप के इंजन पुरानी टेक्नोलॉजी है, इनको मेंटेन करने में, रिपेयर करने में दिक्कत तो आती ही आती है, साथ में इनको ऑपरेट करना भी श्रीमान बहुत टेढ़ी खीर होता है। जो हमारे सैनिक हैं उनको दिन में तारे दिख जाते हैं इन स्टीम पावर्ड इंजन को चलाने में। तो ये जो समस्या है कोई आज की नहीं है, पिछले 20-25 सालों से चली आ रही है, परंतु आदरणीय मोदी साहब अब इस समस्या का निवारण कर रहे हैं जड़ मूल समेत। स्टीम पावर्ड इंजन को बदला जा रहा है diesel पावर्ड इंजन में, और ये कार्यक्रम लगभग 5-6 जहाजों के लिए किया जाना है। अब जनाब अली, आपके दिमाग में सवाल कौन रहा होगा, ये काम भला कर कौन रहा है? तो अपने कान खरगोश की तरह खड़े कीजिए। कोचीन शिपयार्ड में ये काम ऑलरेडी चालू हो गया है। भविष्य में ये काम आगे बढ़ाने के लिए बिड्स डाली गई हैं। इस बात की संभावना है ये जो इंजन अभी लग रहे हैं वो आए हैं कैटरपिलर से। कैटरपिलर अमेरिकन कंपनी है, लेकिन भविष्य में जो diesel पावर्ड इंजन है वो जीआरएसई एवं किर्लोस्कर मिलकर बना सकते हैं। तो ना सिर्फ इंजन भारत में बनाए जाएंगे बल्कि जहाजों में उनको फिट भी किया जाना है। मतलब ये एक ऐसी रेवेन्यू स्ट्रीम है जो कि आगामी 2, 3, 4 वर्षों तक लगातार पैसा उगलती रहेगी। इसलिए हुजूरे वाला, हमारा आपसे निवेदन है कि आप कोचिन शिपयार्ड, मझगांव डॉक्स एवं गार्डन रीच शिप बिल्डर्स को अपने रडार पर रखिए।
इनमें से कोई एक आध कंपनी जो आपको समझ आती है उसमें निवेश करने का रवैया रखिए, ताकि चीन से अगर विवाद भड़कते हैं तो उससे आपकी तिजोरी अपने आप भरती रहे। हमने मान्यवर आपको तमाशबीन नहीं बनाया है, आपको इस वैश्विक जियोपॉलिटिकल घटनाक्रम से प्रॉफिट कमाने के हर अवसर को पकड़ना है। रही बात Cochin shipyard, garden reach builders एवं मझगांव डॉक्स से रिलेटेड, यदि आपको कोई रिकमेंडेशन चाहिए तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरी क्लाइंट मेंबरशिप ले लीजिएगा महोदय।